वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
ग्रीटिंग्स एवरीवन, इस सीरीज़ में हम लोग UPPSC MAINS answer writing practice कर रहे हैं और ये इस सीरीज़ का फोर्थ लेक्चर है। यहाँ पर हम जीएस के चारों पेपर में से वन, टू, थ्री और फोर पेपर में से एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब हम आज के क्वेश्चंस को शुरू करते हैं और हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो है पेपर नंबर वन से, और क्वेश्चन है what are the key features of fascism. Also discuss the factors that led to rise of fascism in Italy, how fascism was beneficial for the people in Italy. फासीवाद की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, इटली में फासीवाद के उदय के कारण क्या थे, और साथ ही साथ हमें ये भी बताना है कि फासीवाद इटली के लोगों के लिए किस प्रकार लाभदायक था। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जो है fascism का मतलब समझेंगे। तो fascism जो था ये, ये इटली में जो है ये विकसित हुआ था और ये वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो है इसका विकास जो है इटली में हुआ था। तो fascism का जो, अ, fascism जो वर्ड है ये एक इटालियन वर्ड फैसियो से लिया गया है, जिसका कि मतलब है बंडल। बंडल यानी कि गठरी, ठीक है, गठरी किसकी या फिर गठरी किसकी, लकड़ी की, ठीक है, लकड़ी की एक गठरी। तो लकड़ी की गठरी हमें क्या रिप्रेजेंट करती है, वो हमें रिप्रेजेंट करती है यूनिटी को, ठीक है। तो ये लोगों की एकता, वहाँ के जो इटा-, इटालियन पीपल जो थे उनकी एकता को ये जो है ये दर्शाता है, ठीक है, fascism. तो इसलिए हम ये कह सकते हैं ये एक पॉलिटिकल मूवमेंट था जिसने कि कहाँ पे एम्फसाइज किया था, उसने जो है एक्सट्रीम नेशनलिज्म, चरम राष्ट्रवाद को ये लोग बहुत ही ज़्यादा अहमियत देते थे। अधिनायकवाद, ठीक है, अथॉरिटेरियनिज्म, मिलिटरिज्म पे जो है बहुत ही ज़्यादा इन्होंने जोर दिया था। और यहाँ पे इन्होंने, उनका मानना था कि अगर कोई भी उनके खिलाफ जो है आवाज़ उठाता है या फिर उनको क्रिटिसाइज़ करता है तो उसको जो है हिंसा से दमन कर दिया जाता था। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये जो आंदोलन था ये बीसवीं शताब्दी में, ठीक है, ट्वेंटियथ सेंचुरी में, मतलब कि 1919 में वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो है इसकी शुरुआत की गई थी। जो और किसके द्वारा, अ, शुरुआत की गई थी, ये थी बेनिटो मुसोलिनी, ठीक है, मुसोलिनी के द्वारा जो है इसको जो है यहाँ पे विकसित किया गया था। तो यह एक ऐसी विचारधारा है जो कि प्रजातंत्र, समाज में असमानता, सोशल इनइक्वालिटी, अ, ठीक है, सोशल इक्वालिटी, स्वतंत्रता का जो है विरोध करती थी। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि ये जो पूरी जो आइडियोलॉजी है ये तानाशाही राजनीति के रूप में भी इसे देखा जा सकता है। तो इसके अब हम देखेंगे कि क्या-क्या इसके फीचर्स हैं। तो अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले है अथॉरिटेरियनिज्म, सॉरी अथॉरिटेरियनिज्म या फिर अधिनायकवाद, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था कि, अ, ये इन लोग, इन लोग का मानना था कि जो भी, अ, कि एक जो है यहाँ पे एक जो केंद्र सरकार जो होती है, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा जो है शक्तिशाली होनी चाहिए। तो शक्तिशाली जो है स्ट्रॉन्ग सेंटर होनी चाहिए। तो यहाँ पे ये जो पूरी जो सत्ता थी ये या तो बहुत ही कुछ चुनिंदा लोगों के हाथ में होती थी या फिर किसी एक पर्सन के ही हाथ में होती थी, ठीक है। तो इसी तो इसका तो और इन और ये जो लोग थे इन पर किसी भी प्रकार का कोई भी लॉ जो है वहाँ का, ठीक है, जो भी लॉ है वो किसी भी प्रकार से लागू नहीं होता था। इसका एक इसका जो है एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि यहाँ पे डिसीजन मेकिंग में उस टाइम पे जो जितनी भी डिसीजन मेकिंग जो लेनी होती थी, ठीक है, अगर कोई भी निर्णय लेना होता था तो बहुत ही जल्दी लिया जाता था क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा लोगों से मशवरा नहीं करना पड़ता था, ठीक है। उनका मानना था, उनका मानना था इम्पीरियलिज्म में, ठीक है, इम्पीरियलिज्म में उनका मानना था या तो हम इटली का जो है विस्तार कर दें, ठीक है, नहीं तो हम खुद ही वहाँ पर नष्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अथॉरिटेरियनिज्म इसका एक की फीचर है। इसके बाद अगर हम सेकंड बात करें तो वो है ऑटॉर्की, ठीक है। अगर हम ऑटॉर्की देखें तो इसका मतलब होता है आर्थिक रूप से स्वतंत्र, ठीक है, कि जो है सेल्फ सफिशिएंसी होनी चाहिए। तो जितने भी हमारे जितने भी वहाँ के, उनका मानना था कि जितनी भी ज़रूरत की सामान है उसका उत्पादन जो है वो विद इन कंट्री ही होना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे लोगों को वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा और वहाँ पे जो है बहुत, वहाँ पे इनका मानना था कि यहाँ पे इम्पोर्ट्स जो हैं उसको घटाने की ज़रूरत है और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि जो कंट्री है वो और ज़्यादा डेवलप कर सके। इसके बाद अगर हम थर्ड की फीचर देखें तो वो है मिलिट्रिज्म, ठीक है, मिलिटरिज्म। तो इनका मानना था कि जितनी भी जो अगर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल लेवल पे किसी भी प्रकार की अगर कोई भी आवाज़ उठाता है तो उसको मिलिट्री के यूज़ से जो है उसको दमन कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो मिलिट्री का यूज़ करते थे अपनी जो है उनकी कॉलोनी जो है, ठीक है, इम्पीरियलिज्म जो है या फिर अपनी जो इटालियन कंट्री है उसको और ज़्यादा एक्सपैंड करने के लिए और अपनी कंट्री को बाहर के जो कंट्री है उनसे उनको उनसे डिफेंड भी करने के लिए वो लोग मिलिट्री रूल का इस्तेमाल करते थे। इसके बाद है नेशनलिज्म, ठीक है, वो जो है अपने जो है राष्ट्रवाद को वो बहुत ज़्यादा जो है महत्व देते थे। पेट्रियाटिक फीलिंग लोगों में जो है वो चाहते थे कि जो जितने भी जो लोग हैं उनमें देशभक्ति की भावना जो है वो बहुत ज़्यादा रहे। तो यहाँ पे वो जो लोग थे वो प्रबल राष्ट्रवाद में विश्वास करते थे और उनका मानना था कि जो राष्ट्र है, जो नेशन है, वही जो है सुप्रीम है, वही सर्वोच्च है। तो राष्ट्र के हितों को जो है वहाँ पे सबसे ऊपर रखा गया था, इंडिविजुअल हितों के, ठीक है, जो इंडिविजुअल इंटरेस्ट जो है उससे पहले जो है राष्ट्र हित को रखा गया था। इसके बाद हम देखते हैं वन पार्टी गवर्नमेंट, ठीक है, एक दलीय सरकार थी।
वहाँ पे जनरली देखा जाता था कि वहाँ पे केवल जो है सिंगल पार्टी जो है वहाँ पे रूल करती थी। वहाँ पे किसी भी प्रकार की कोई भी जो है राजनीतिक, आर्थिक और या जितनी भी जो सामाजिक नीतियाँ बनाई जाती थी वो उसी पार्टी के द्वारा जो है वो बनाई जाती थी। वहाँ पर कोई भी अपोजिशन पार्टी नहीं होता है और वहाँ पर डेमोक्रेसी जैसी कोई भी चीज़ नहीं, नज़र नहीं आती है। इसके बाद हम देखते हैं कॉरपोरेटिस्ट पार्लियामेंट, निगमीकरण, ठीक है। तो कुछ खास बिजनेसमैन होते हैं, ठीक है, या फिर जो कोई सोशल ग्रुप है या फिर कोई लीडर है, ठीक है, इनको जो है सरकार का हिस्सा बनाया जाता है और यही लोग आपस में मिलकर जो है कोई भी पॉलिसीज़ का जो है निर्माण करते हैं। इसके बाद है टोटलिटेरियनिज्म या फिर हम कह सकते हैं सर्वसत्तावाद, ठीक है। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर इसका मानना है कि जितना भी जो कंट्रोल है वो वो जो वो पूरा जो है वहाँ के सरकार के द्वारा, सरकार के हाथों में ही रहता था, ठीक है। जो जितने भी जो सोसाइटी के सारे एस्पेक्ट हैं, जैसे कि इकोनॉमी हो गया, ठीक है, इकोनॉमी हो गया, वहाँ की जो है अर्थव्यवस्था है, वहाँ की जो मीडिया है, या फिर जो वहाँ के जो एजुकेशन सेंटर्स हैं, उसको सबको कंट्रोल कौन करता था, वहाँ की जो है वहाँ की सत्ता या फिर सरकार करती थी, ताकि वहाँ के जो पब्लिक ओपिनियंस जो हैं उसको वो लोग जो है इन्फ्लुएंस कर सकें और जो है लोगों की सोच को प्रभावित किया जा सके और वो लोग सत्ता में बने रहें। तो ये कुछ इसके key features हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि आखिर क्या-क्या कारण थे जिसके कारण जो fascism का जो है उत्पन्न हुआ था 1919 में। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले है ट्रीटी ऑफ वर्साव, ठीक है, वर्साई की, की संधि, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इटली ने जो है वर्ल्ड वॉर वन को ज्वाइन किया था। तो यहाँ पे एक ट्रीटी ऑफ लंदन हुआ था 1915 में, उसके बाद ही इटली ने जो है वर्ल्ड वॉर वन को ज्वाइन किया था। और इसमें जो है एलिस जो थे, ठीक है, एलिस ग्रुप जो था, उन्होंने ये, उन्होंने हामी भरी थी कि कि जब वर्ल्ड वॉर वन ख़त्म हो जाएगा तो इटली को भी कुछ हिस्सा जर्मनी और टर्की का दे दिया जाएगा, ठीक है, जर्मनी और टर्की का कुछ हिस्सा इटली को भी दे दिया जाएगा। लेकिन बाद में वर्ल्ड वॉर वन जब ख़त्म हुआ तो वहाँ क्या हुआ, तो वो जो, वो, तो जो एलिस थे वो अपने वादे से जो है मुकर गए। तो वहाँ के जो मिलिट्री लीडर्स थे वो बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हो गए और कि उनको जो भी उनको विक्ट्री मिली थी उसका उन्हें कोई भी जो है लाभ नहीं मिला था। तो इस कारण से जो है fascism का जो है वहाँ पे उत्पन्न हुआ था। इसके बाद हम देखते हैं socio economic conditions of Italy. वहाँ की जो इटली की जो उस टाइम की सामाजिक आर्थिक स्थितियाँ थी उसके कारण भी जो है फासीवाद का जो है विकास हुआ था। तो अगर हम इकोनॉमिक कंडीशन की बात करें तो वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो है वहाँ की अर्थव्यवस्था जो है वो बहुत ही तरी बहुत ही बुरी तरीके से चरमरा गई थी, ठीक है। वहाँ पे जो है वॉर की वजह से वहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज जो थे वो बहुत कम हो गए थे। तो यहाँ पे जो है बहुत सारी जो है जान माल की जो है हानि हुई थी, बहुत ही ज़्यादा लाइफ एंड प्रॉपर्टी का बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ था। अनएम्प्लॉयमेंट, स्ट्राइक्स, लॉकआउट, ऐसी बहुत ही ज़्यादा समस्या देखने को मिलती थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है शॉर्टेज ऑफ फूड भी थी, वॉर के बाद, ठीक है, जो भी फूड उपलब्ध था, शॉर्टेज थी, तो इन्फ्लेशन रेट बहुत ही ज़्यादा हाई था, ठीक है। तो यहाँ पे जो सोशो इकोनॉमिक कंडीशन है इन सब की वजह से जो है fascism का जो है उत्पन्न हुआ था। तो अगर हम बात करें पॉलिटिकल लेवल पे तो सरकार जो है, जो आम लोग थे उनका मानना था कि जो सरकार जो है, ठीक है, जो गवर्नमेंट जो है वो वहाँ के जो है हालात को संभालने में नाकामयाब रही थी, जिसके कारण जो है वहाँ पे करप्शन भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, क्योंकि स्कैर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज थी, सबको चाहिए था, तो करप्शन भी उस कारण से बहुत ही ज़्यादा जो है वो बढ़ गया था। तो लोगों का विश्वास वहाँ की पार्लियामेंट पे नहीं रह गया था और उनका मानना था कि यहाँ पे जो, जो प्रशासनिक जो असमर्थता है, ठीक है, उसके कारण जो है उनका मानना था कि ये जो भी आ, हो रहा है, जो भी आ, जो भी सरकार की जो असमर्थता है, प्रशासनिक असमर्थता है, तो उसकी वजह से जो है यहाँ पे जो लोगों में बहुत ही ज़्यादा रोष उत्पन्न हो गया था। और जो वहाँ के जो मिडिल क्लास थे, ठीक है, उनका मानना था कि ये जो बोल्शेविक पार्टी जो है वो उनके बारे में नहीं सोच रही है, तो इस कारण से, ठीक है, उनका विश्वास जो है fascism की तरफ जो है और ज़्यादा बढ़ गया था। इसके बाद हम देखते हैं राइज ऑफ कम्युनिज्म, ठीक है, साम्यवाद का बहुत ज़्यादा उदय हुआ था, जिसकी वजह से जो उदय हो रहा था उसकी वजह से भी जो है fascism का जो है यहाँ पे जो है उसका विकास होने में बहुत ज़्यादा मदद मिली थी। क्योंकि यहाँ पर क्या था कि तो जो रशियन रिवॉल्यूशन हुआ था, ठीक है, रशियन सॉरी रशियन रिवॉल्यूशन के बाद से जो है यहाँ के जो इटली के लोग जो थे वो भी कम्युनिज्म आइडियोलॉजी से जो है बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हो गए थे। तो वहाँ पे लोग जब इंस्पायर हुए थे कम्युनिज्म से, तो वहाँ के जो पीजेंट्स थे उन्होंने लैंडलॉर्ड से जो है अपनी ज़मीन, उन्होंने ज़मीनें छीन ली थी। जो भी, जो भी वर्क, जो भी लेबर्स थे वो इंडस्ट्री में जो है अपना, अपना हक और ज़्यादा मांगने लगे थे, तो जिसके कारण वहाँ पे स्ट्राइक्स होने लगी थी, उन्होंने फैक्ट्रीज पे कब्जा कर लिया था। तो जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा डर गए थे, क्योंकि जो लेबर्स की जो तादाद थी, जो वर्कफोर्स थी, वो बहुत ही ज़्यादा थी। तो वो चाहते थे कि कोई ऐसी गवर्नमेंट आए जो कि वहाँ पर जो है पीस इस्टेब्लिश कर सके, शांति को स्थापित कर सके। और उनका मानना था कि जो प्रेजेंट सरकार है वो इन सबको कंट्रोल करने में नाकामयाब रही है। तो जिसके कारण जो बिग इंडस्ट्रियल बिग इंडस्ट्रियलिस्ट थे या फिर बिजनेसमैन थे, उन्होंने fascism को फाइनेंशियली सपोर्ट भी किया था, उसको वित्तीय सहायता भी दी थी। इसके बाद हम देखते हैं फॉल्स एस्पिरेशंस, अवास्तविक आकांक्षाएं, ठीक है। जो, जो कॉमन मैन जो थे उनको ये कहा गया था कि अगर आप वर्ल्ड वॉर वन में जो है अगर आप हिस्सा लेंगे तो उसके बाद जब वर्ल्ड वॉर वन के ख़त्म होने के बाद उनके जो है उनकी, उनकी नीड्स पे जो उनकी जो आर्थिक नीड्स हैं उन पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। लेकिन जो है उसके वर्ल्ड वॉर वन को ख़त्म होने के बाद वो प्रोमिसेस भी तोड़ दिए गए थे। तो जो कॉमन जो मैन थे उनमें बहुत ही ज़्यादा जो है वो गुस्सा था। इसके बाद हम देखते हैं जो मुसोलिनी थी उसकी उसकी जो लीडरशिप क्वालिटी जो थी उससे भी fascism के विकास में बहुत ही ज़्यादा जो है वो आ, मदद मिली थी, क्योंकि उसने लोगों को जो है बहुत तरीके से प्रभावित किया था, अपनी स्पीचेस से बहुत तरीके से प्रभावित किया था और यहाँ पर जो है अपनी लीडरशिप क्वालिटी के चलते ही वो लोगों को एकत्रित करने में जो है कामयाब हुआ था और वहाँ पे जो है इटली में भी जो है उसने अपनी पकड़ अच्छी कर ली थी। तो यहाँ पर अब हम देखेंगे कि आखिर इससे fascism से जो है क्या-क्या लाभ हुआ था इटली के लोगों को। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले वहाँ पे जो है हम देखते हैं कि एजुकेशन या फिर शिक्षा पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया था। ठीक है, जो जो सरकार थी वहाँ पे उन्होंने एजुकेशन एजुकेशन में बहुत ही ज़्यादा जो है इन्वेस्ट किया था, क्योंकि उनका मानना था कि अगर हमें फ्यूचर में, अगर हमें काफ़ी लंबे समय तक अगर हमें यहाँ पर अपने सत्ता में रहना है तो यहाँ के लोगों के अंदर जो छोटे-छोटे बच्चे हैं उनमें अपनी फासिस्ट आइडियोलॉजी जो है उसको इंसिस्ट करनी पड़ेगी, सॉरी उसको इंस्टिल करनी पड़ेगी। ठीक है, तो जिसके चलते जो है उन्होंने शिक्षा पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया था और प्राइमरी लेवल से ही जो वहाँ के बच्चे थे उनमें उनको जो है fascism के बारे में जो है शिक्षा दी जा रही थी। इसके बाद हम देखते हैं प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्रीज़, उद्योगों को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला था। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, क्योंकि इनका जो मंत्र था वो क्या था कि हमें सेल्फ सफिशिएंट होना है। ठीक है, सब कुछ जो है अपने देश में ही सब कुछ आ, आ, सब कुछ जो है आ, सब कुछ जो है हमें आ, अपने ही देश में जो है विकास करना है, सारा जो है प्रोडक्शन जो है अपने ही देश में करना है। तो इसके चलते जो वहाँ के जो सरकार थे उन्होंने जहाँ पर भी ज़रूरी था जो जो, जो भी इंडस्ट्रीज़ थे उनको जो है वहाँ पर सब्सिडीज़ बहुत ही ज़्यादा प्रोवाइड कराई थी, जिसके चलते जिसके चलते ठीक है नाइनटीन हंड्रेड एंड थर्टी सॉरी जिसके चलते नाइनटीन हंड्रेड एंड थर्टी तक जो है स्टील प्रोडक्शन जो है वो दोगुना हो गया था। ठीक है, और यहीं अगर हम बात करें सिल्क प्रोडक्शन की तो सिल्क प्रोडक्शन में करीब जो है दस दस गुने का जो है इजाफा हुआ था। और 1937 तक अगर हम देखें तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो था में भी जो है दुगनी जो है बढ़ोतरी हुई थी। तो वहाँ की जो इंडस्ट्रीज़ थी वो बहुत ही ज़्यादा प्रमोट कर रही थी। इसी के साथ साथ देखते हैं कि जो वहाँ की जो सरकार थी, ठीक है, उन्होंने जो है लीरा, वहाँ की जो करेंसी थी उसको रीवैल्यू कर दिया था। रीवैल्यू करने के कारण जो है वहाँ पर जो है इम्पोर्ट जो है वो जो है वो सस्ता हो गया था। तो जब जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल जो चाहिए था वो जो है वो बहुत ही ज़्यादा सस्ता हो गया था, जिसके कारण जो है इंडस्ट्रीज़ को बहुत ही ज़्यादा बूस्ट मिला था। इसके बाद हम देखते हैं reduction in socio economic inequality, सामाजिक आर्थिक असमानता में कहीं ना कहीं हमें कमी देखने को मिलती है। ठीक है, सरकार ने बहुत ही ज़्यादा जो है बोल्ड स्टेप्स लिए थे और जो है वहाँ के जो रिच लोग थे, रिच बिजनेसमैन थे या फिर जो रिच लोग थे उनको जो है वहाँ पे इन्फ्लुएंस किया था कि वो अपनी वेल्थ को, वो अपनी ज़मीन को जो पुअर लोग हैं उनके लिए जो है गिव अप कर दें, उनको जो है उनके लिए जो है वो दान में दे दें। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे इनइक्वालिटी जो थी उसको भी कम करने में मदद मिली थी।
वेलफेयर ऑफ द कंट्री, देश का कल्याण करने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिली थी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर ये था कि डोमेस्टिक लेवल और और इंटरनेशनल लेवल पे दोनों के लिए ही जो है मिलिट्री रूल जो है लाया गया था कि अगर अगर देश में भी कोई अगर उनके खिलाफ और कोई भी अपनी वॉइस उठाता है तो उसको जो है बहुत ही ज़्यादा जो है पनिश कर दिया जाता था। तो वहाँ पर जो है पीस एंड ऑर्डर पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया जाता था, ठीक है। तो अगर कोई भी क्राइम करता था तो उसके लिए भी जो है पनिशमेंट जो थी वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिंजेंट थी। तो जिससे क्या हुआ कि वहाँ पे क्राइम रेट्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा कम हो गए थे। तो इससे क्या हुआ, इससे जो कंट्री जो थी उसके वेलफेयर में बहुत ही ज़्यादा मदद मिली थी। तो सरकार जो थी वहाँ पर जो है जो डिफेंस पे उन्होंने बहुत ही ज़्यादा जो है स्पेंड किया था, जिसके कारण जो है वहाँ पे उनके वेपन्स जो थे वो और ज़्यादा जो है आधुनिक हो गए थे। सोल्जर्स को जो है बहुत तरीके से ट्रेन किया जाता था ताकि वो लोग जो बाहर के अगर कोई भी कोई भी उन पे हमला करता है तो उससे वो जो है अपना बचाव कर सकें। इसी के साथ साथ ये देखा गया है कि सरकार ने वहाँ के जो लोग थे उनके लेजर टाइम के लिए एक्टिविटीज़ को भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा दिया था, जैसे कि हॉलीडेज़ है, क्रूज़ है, टूर्स है, उसको बहुत ही ज़्यादा सस्ता कर दिया गया था। ड्रामेटिक सोसाइटी है, लाइब्रेरीज़ खोली गई थी, थिएटर्स खोली गए थे, ठीक है। तो जिससे लोगों को लेजर एक्टिविटीज़ करने में बहुत ही ज़्यादा जो है मदद मिली थी। पुअर फैमिलीज़ जो थी उनको बहुत तरीके से वेलफेयर सपोर्ट दिया जाता था। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि पूरी जो कंट्री जो थी उसका बहुत ही ज़्यादा वेलफेयर किया जा रहा था। इसके बाद हम देखते हैं बैटल ऑफ वीट, ठीक है। बैटल ऑफ वीट में जो है फार्मर्स को बोला गया था कि वो जो है अपनी सेल्फ सफिशिएंसी पे जो है बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो इसलिए उनको बोला गया कि बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करो वीट को, ठीक है, जो गेहूँ है उसको उगाने के लिए, ताकि वहाँ का जो कृषि जो पूरा क्षेत्र था, सॉरी कृषि कृषि उद्योग जो था उसको बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा मिला था। इसके बाद है पब्लिक वर्क प्रोग्राम, सार्वजनिक कार्य सार्वजनिक कार्य कार्यक्रम, ठीक है, उस पर बहुत ही ज़्यादा जोर दिया गया था। तो यहाँ पर जो है motorways, bridges, blocks and flats, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर, रेलवेज, तो इन सब पे जो है बहुत ही ज़्यादा जो है इन्वेस्टमेंट किया गया था, बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया था, क्योंकि उनका मानना था कि अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे तो कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट जैसी समस्या को कम करने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। तो अनएम्प्लॉयमेंट उस टाइम पे बहुत ज़्यादा था, तो इससे क्या हुआ, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा डेवलप किया गया था, जिससे अनएम्प्लॉयमेंट की जो समस्या थी उससे भी निपटने में उन्हें बहुत ज़्यादा मदद मिली थी। ठीक है, स्पोर्ट्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया था। न्यू टाउन्स जो थे उसको इस्टेब्लिश किया गया था, जिससे कि जो है वहाँ पे जो है मॉडर्नाइजेशन हो सके। स्पोर्ट्स पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया था और इसी के चलते जो इटालियन सॉकर टीम थी उसने 1934 और 1938 में दो वर्ल्ड कप भी जीते थे। ठीक है, तो यहाँ पे पब्लिक वर्क प्रोग्राम पे भी बहुत प्रोग्राम्स पर भी बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया था। इसके बाद क्या है, इसके बाद है लैंड रिक्लेमेशन प्रोग्राम 1928 में लेकर के आया गया था।
एक्सक्यूज़ मी तो यहाँ पर क्या है कि उन्होंने बोला था कि जो एग्रीकल्चरल यील्ड है, ठीक है, जो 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 कृषि उत्पादकता है उसको बढ़ाने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। तो जिसके कारण उन्होंने जो है इरिगेशन फैसिलिटी, ठीक है, इरि सॉरी इरिगेशन फैसिलिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है और अच्छी कर दी थी। जितने भी जो मार्शेस थे, दलदल थे, उसको जो है ड्रेन कर दिया गया था। जो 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 भी माउंटेनस रीजन थे वहाँ पर भी जो है प्लांटेशन किया गया था ताकि वो लोग एग्रीकल्चर यील्ड को और ज़्यादा बढ़ा सके और सेल्फ सफिशिएंट हो तो यहाँ पर हम सबसे पहले G20 का एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दे देंगे। तो G20 का जो गठन है वो 1999 में किया गया था। 1990 के दशक में, ठीक है, एक इकोनॉमिक क्राइसिस देखी गई थी ग्लोबल लेवल पे, जिसके बाद जिसमें कि जो ईस्ट एशिया और जो साउथ एशिया साउथ एशिया जो है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे और उसी के बाद जो है G20 का गठन किया गया था। तो इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य ये था कि जितनी भी जो मिड इनकम, ठीक है, मिड इनकम वाली जितनी भी जो देश हैं उनको इस उनको उनके हितों में काम करना, उनको उसको इस मंच में शामिल करना और वैश्विक स्थिरता को वहाँ पे जो है सुरक्षित करने का इसका उद्देश्य रखा गया था। तो यहाँ पर जो G20 है इसमें 19 जो कंट्रीज़ हैं और जो यूरोपियन यूनियन यूनियन जो है वो इसके मेंबर्स हैं। इसके साथ साथ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर अगर हम G20 के देशों की बात करें तो इसमें दुनिया के 60 परसेंट आबादी जो है उसको रिप्रेजेंट करती है। इसी के साथ साथ 80 परसेंट जो ग्लोबल जीडीपी है वो इसमें शामिल है। 75 परसेंट जितना भी जो ग्लोबल ट्रेड हो रहा है, वैश्विक व्यापार हो रहा है, वो G20 जो देश है उसी के हिस्से उसी की हिस्सेदारी है इसमें। और साथ साथ जो भी वैश्विक निवेश हो रहा है उसमें जो G20 जो के जो देश है उसकी 80 प्रतिशत की जो है भागीदारी है। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे कि आखिर इसकी इसके हम India की जो है अगर वो इसकी अध्यक्षता कर रहा है G20 की, तो उसके पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो मौजूद हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वैश्विक प्रतिष्ठा को जो अपने जो India जो है वो अपनी वैश्विक प्रतिष्ठा को जो है उसके उसको बढ़ाने का जो है India के पास एक बहुत बड़ा मौका है, ठीक है। तो India के पास एक अपॉर्चुनिटी है कि वो अपनी जितनी भी जो स्ट्रेंथ्स हैं, ठीक है, स्ट्रेंथ्स जो है उसको जो है वो दुनिया के सामने जो है वो पेश कर सकता है। और जो ब्रांड India, ठीक है, जो ब्रांड India की जो छवि है उसको और ज़्यादा बेहतर कर सकता है, उसको और ज़्यादा जो है मजबूत बनाने का India के पास एक बहुत ही सुनहरा जो है अवसर है। जैसा कि हम देखते हैं कि जो इंडोनेशिया में लास्ट समिट हुई थी वहाँ पर भी जो हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने अलग अलग ग्लोबल लीडर्स जो हैं उनको India में अल, बने अलग अलग जो जो प्रोडक्ट्स हैं उसको उनको जो है भेंट किया था, गिफ्ट किया था। तो यहाँ पर जो है India की जो कल्चर जो इम्पोर्टेंस है या फिर हम कह सकते हैं कि India के जो जो कल्चरल जो कल्चर से जो जुड़े हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी हम लोग जो है अच्छे से ब्रांडिंग कर सकते हैं ताकि उसकी जो डिमांड जो है ग्लोबल लेवल पे उसको और ज़्यादा बेहतर किया जा सकता है। इसके बाद अब देखते हैं समावेशी और सतत विकास, ठीक है। तो India जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है कि वो जितने भी जो विकसित देश हैं उनके साथ मिलकर, ठीक है, उनके साथ मिलकर एक जो संरचनात्मक परिवर्तन है उसको लेकर के आया, उसको जो है लेकर के आया जा सके। तो संरचनात्मक परिवर्तन का मतलब है, स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है कि जो भी economy में आ, मतलब कि हमारे economy का एक तरह से जो है बदलाव करना, जिससे कि जो लो प्रोडक्टिविटी सेक्टर्स हैं, ठीक है, जो भी लो प्रोडक्टिविटी सेक्टर है उनकी प्रोडक्टिविटी को और ज़्यादा बेहतर बनाया जा सके और जितनी भी जो लेबर इंटेंसिव, जहाँ पर कि जो है लेबर बहुत ज़्यादा काम करती है, लेबर इंटेंसिव सेक्टर जो है उसको जो है स्किल्ड सेक्टर के रूप में जो है वो उभारा जा सके। तो इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि जो हमारी जो एमएसएमई इंडस्ट्री है उसको हम लोग ग्लोबल ट्रेड में जो है और ज़्यादा उसको प्रमोट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो ग्लोबल स्किल गैप है, ठीक है, ग्लोबल स्किल गैप है उसको भी हम लोग कहीं ना कहीं पाटने का कार्य कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ जो है एग्रीकल्चर वैल्यू चेन है, फूड सिस्टम है, इसको भी हम लोग जो है एक इंटीग्रेटेड मैनर में जो है उसको हम लोग बिल्ड कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि फाइनेंसिंग सिटीज़ ऑफ टुमारो, कल के शहरों का जो है वित्त पोषण करने के लिए भी जो है India के पास बहुत ही ज़्यादा सुनहरा सुनहरा अवसर है कि वो जो है बाहर से जो है निवेश को अपने देश में लेकर के आ सकता है। तो जो सिटीज़ जो है, अगर हम अगर एक आंकड़े के माने तो 80 परसेंट ऑफ जो जीडीपी जो है, ठीक है, ग्लोबली, ठीक है, वैश्विक स्तर पे 80 प्रतिशत जीडीपी जो है वो अर्बन एरिया से ही जनरेट हो रही है। तो लेकिन यहाँ पर जो अर्बन एरियाज हैं वो बहुत ही ज़्यादा अनप्लान्ड होते हैं, ठीक है, अनप्लान्ड अर्बन अर्बनाइजेशन हो रहा है, रैपिड अर्बनाइजेशन हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है इकोनॉमिक जो पोटेंशियल है, जो पूरी जो आर्थिक उसका पोटेंशियल है उस वो कहीं ना कहीं बाधित होता है। और ऐसा माना जा रहा है कि वर्ष 2050 तक जो अर्बन पॉपुलेशन है वो करीब दुगनी हो जाएगी, ठीक है, दुगनी तक जो है वो बढ़ जाएगी। लेकिन यहाँ पर जो जो संसाधन है वो बहुत कम है, तो यहाँ पे जो है संसाधन को बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत है। जो अर्बन एरिया जो है उसको और ज़्यादा हैबिटेबल बनाने की ज़रूरत है, जिसके लिए कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स है, यहाँ की सर्विसेज हैं, उसको और ज़्यादा अपग्रेड करने की ज़रूरत है, ठीक है। यहाँ पे जो है जो पा, पानी की सुविधा और बेहतर होनी चाहिए, ट्रांसपोर्ट की सुविधा और बेहतर होनी चाहिए, पावर है, वेस्ट मैनेजमेंट है, अफोर्डेबल हाउसिंग है, ठीक है, जॉब्स एंड स्किल डेवलपमेंट पर बहुत ध्यान देना चाहिए। और इन सभी कार्यों के लिए क्या चाहिए, उसके लिए फाइनेंसेस चाहिए, ठीक है। तो India जो है आ, India जो है उसके पास एक मौका है कि वो G20 के प्लेटफॉर्म जो है उसके ज़रिए जो है India में शहरों, शहर के विकास के लिए जो है एफडीआई को या फिर इन्वेस्टमेंट को लेकर के आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अपनी जो फाइनेंसिंग नीड्स हैं उसको पूरा करने के लिए India के पास एक बहुत ही सुनहरा अवसर है यहाँ पर। इसके बाद हम देखते हैं knowledge sharing and technology transfer, ज्ञान साझा करना और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण। इसमें जैसे कि हमने बात की कि G20 जो है इसमें बहुत सारे विकसित देश हैं, विकासशील देश हैं, ठीक है। तो विकसित देशों के पास जो है नॉलेज बहुत ज़्यादा है, उनके पास जो है एडवांस टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा है। तो India क्या कर सकती है, वहाँ से नॉलेज शेयर कर सकती है, ठीक है, कि किस तरीके से अपनी बहुत सारे सेक्टर्स में जो है एडवांस नॉलेज, एडवांस टेक्नोलॉजी ला करके हम लोग भी आगे जो है इन बहुत सारे सेक्टर्स जो हैं उनको प्रमोट कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, ठीक है, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, ठीक है, सॉरी डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो है हम लोग जो है और, और टेक्नोलॉजी लेकर के आ सकते हैं। इसके साथ फाइनेंशियल इंक्लूजन, मतलब कि वित्तीय समावेशन में जो है एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। टेक बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे कि टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम लोग उसका और ज़्यादा बेहतर विकास कर सकते हैं, जैसे कि एजुकेशन सेक्टर है, ठीक है, टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम लोग इसको और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, बढ़ावा दे सकते हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर है, तो यहाँ पर जो है tech enabled, technology enabled sectors जो हैं, डेवलपमेंट है, वहाँ पे भी जो है उसका हम लोग विकास बहुत ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कर लगाना, ठीक है, टैक्सेशन। तो बहुत सारे कई बार ऐसा देखा गया है कि लोग जो हैं वो शेल कंपनीज़ को जो है इस्टेब्लिश करते हैं और उसके ज़रिए जो है वहाँ पे टैक्स को इवेट करते हैं। उससे क्या होता है कि इससे जो है इकोनॉमिक लॉस, किसी भी कंट्री का आर्थिक हानि जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। कई बार तो ये भी सोर्सेज भी नहीं पता होते कि कोई भी एक्टिविटीज़ जो है वो कहाँ से जो है जनरेट हो रही है, उसका सोर्स क्या है, सोर्स ऑफ ओरिजिन क्या है, वो भी नहीं पता होता, जिससे कि जो कौन सी कंट्री को टैक्स पे करना है वो जो है पता ही नहीं होता। और इस तरह से जो बिजनेसमैन होते हैं वो टैक्स को जो है वो उस इवेट करते हैं या फिर हम कह सकते हैं कि कर की चोरी करते हैं। तो G20 के देशों के साथ मिलकर जो है टैक्स इवेजन की समस्या का भी हल निकाला जा सकता है। इसके बाद हम देखते हैं फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स, भगोड़े आर्थिक अपराधी, ठीक है। India से ऐसे पिछले कुछ सालों में देखा गया है कि बहुत सारे जो लोग होते हैं वो फ्रॉड करके जो है कई अलग देश में जाके जो है वो बस जाते हैं। तो जो तो जो G20 जो जो G20 countries हैं उनके कोऑपरेशन के साथ जो है इस समस्या से भी निपटा जा सकता है। टेररिज्म से निपटने के लिए भी जो है India अपनी बात को, इस समस्या को जो है इंटरनेशनल फोरम के सामने जो है वो प्रस्तुत कर सकता है। तो आतंकवाद के मुद्दे पे अगर सारे जो देश हैं अगर वो एकजुट होते हैं तो जो हमारे डिफ़िकल्ट नेबर्स हैं जैसे कि पाकिस्तान है, चाइना है, तो उनको भी एक जो है कड़ा संदेश मिलेगा। इसी के साथ साथ जो है जो है एक ग्लोबल एक्शन की ज़रूरत है टेररिज्म जैसी प्रॉब्लम से लड़ने के लिए, क्योंकि जो है बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कि टेररिज्म को जो है फंड करते हैं, ठीक है, टेरी, जो, जो टेरी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ जो होती हैं उसको फंड करते हैं। तो इसके लिए जो है एक ग्लोबल एक्शन लेने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है और India के पास एक मौका है कि वो अपनी बात को जो है वो ज़ोरदार तरीके से रख सकता है। इसके बाद हम देखते हैं climate change and clean energy transition, जलवायु परिवर्तन और स्वच्छ ऊर्जा जो है, स्वच्छ ऊर्जा जो है उसको लेकर के आना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जो क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए सबसे बड़ी समस्या वो आती है, वो आती है उसका फाइनेंस, ठीक है। वो जो है धन की कमी जो है वो बहुत ज़्यादा जो है, क्योंकि जो विकसित, सॉरी, जो विकासशील देश हैं या फिर जो कम विकसित देश हैं उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो जो रिन्यूएबल एनर्जी में जो है इन्वेस्ट कर सके। तो अभी क्या है, अभी जो है कार्बन इंटेंसिव एनर्जी का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है, तो उसकी जगह पर जो है रिन्यूएबल एनर्जी पर अगर हम लोग जो है ट्रांसफ़र करते हैं या फिर उसकी ओर बढ़ते हैं तो उसके लिए बहुत सारा जो है पैसा चाहिए। तो India अपनी जो है बात रख सकता है कि जो विकसित देश हैं उनको प्रेरित कर सकता है कि वो जो है आ, कि जो जितने भी जो विकासशील देश हैं वहाँ पे टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करें, उसके साथ साथ जो है वहाँ पे उनको जो है फंड की भी जो ज़रूरत होती है उसको भी उपलब्ध कराएँ। इसके साथ साथ जो India के बहुत सारे ऐसे खुद के इनिशिएटिव हैं जैसे कि लाइफ मूवमेंट है, ठीक है, लाइफ मूवमेंट है, one, one sun one world one grid जो है, ये जो India का मूवमेंट है उसको भी वो जो है ग्लोबल platform पे रख सकता है। अगर हम लोग जो है रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ते हैं तो उससे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे कि हमें क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए जो है बहुत, क्लाइमेट चेंज से निपटने में जो है बहुत ही ज़्यादा सहायता मिलेगी। इसके साथ साथ जो है हमारी एनर्जी सिक्योरिटी जो है, ठीक है, वो भी जो है उसमें वो भी और ज़्यादा जो है हम लोग इंश्योर कर सकते हैं। एनर्जी सिक्योरिटी होगी तो फिर हम क्या कर सकते हैं, उससे जो है इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी जो है वो भी और ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है, इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो उससे क्या होगा, जॉब क्रिएशन बहुत ही ज़्यादा होगा, जॉब क्रिएशन होगा, ठीक है, तो उससे जो है हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो और ज़्यादा मजबूत होगी। इन, इन रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ मुड़ते हैं, की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो उससे हमारा जो एनवायरनमेंट होगा वो भी और ज़्यादा इम्प्रूव होगा, और एनवायरनमेंट इम्प्रूव होगा तो हमारी जो हेल्थ पर जो खर्चा बहुत ज़्यादा होता है पॉल्यूशन की वजह से, तो उस पर भी जो हमारी जो हेल्थ कॉस्ट है उसमें भी बहुत ही ज़्यादा कमी देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ, ठीक है, वॉइस ऑफ India जो है वो आ, आ, एक इकलौता ऐसा देश है, ठीक है, इकलौता ऐसा देश है जो कि जो है जो कि साउथ एशिया में, ठीक है, साउथ एशिया में India इकलौता ऐसा देश है जो कि G20 का मेंबर है। तो यहाँ पर जो है वो उसकी जो है India के पास एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो कि जो एशियन के जो कंट्रीज़ हैं, developing and less developed countries जो हैं, उनकी एक वॉइस जो है उसको दुनिया के सामने रख सके, ठीक है।
तो जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके पास बहुत सारी समस्याएँ हैं, ठीक है, जैसे कि वो लोग जो है उनके पास डेप्ट, उनका जो है डेप्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, उनकी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको लेके उनके पास बहुत ज़्यादा समस्या है, टेररिज्म जैसी समस्या से जूझ रहे हैं डेवलपिंग कंट्रीज़, ठीक है, नकली करेंसी, ठीक है, जो जो काउंटरफिट नोट्स होते हैं उसकी समस्या बहुत ही ज़्यादा है, एनर्जी सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी, ये सब बहुत ज़्यादा समस्या है। तो India का जो है, India जो है वो उन सभी जो विकसित, जो विकासशील देश या फिर जो कम विकसित देश हैं उनकी बात को जो है वो ग्लोबल platform के सामने जो है वो रख सकता है और अपनी जो उसकी जो सॉफ्ट पावर की जो इमेज है उसको और ज़्यादा बेहतर कर सकता है। इसके बाद हम देखते हैं क्वालिटी हेल्थ सर्विसेज, गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएँ जो है उसको उपलब्ध कराने के लिए भी India को बहुत ज़्यादा जो है ग्लोबल, ग्लोबली जो है बहुत ही ज़्यादा जो है हेल्प की ज़रूरत है हम कह सकते हैं, क्योंकि जो है कोविड नाइन्टीन के बाद से देखा गया था कि हम लोग को एक ग्लोबल यूनिफाइड अप्रोच लेनी होगी ताकि हम लोग जो है पैंडमिक जैसी अगर कोई भी समस्या अब आने वाले समय में हमें देखने को मिलती है तो उससे जो है वो निपटा जा सकता है। तो यहाँ पर जो है तो जी जो G20 जो है ये एक ऐसा platform है जो कि रिसिलियंट, रिस्पॉन्सिबल और सस्टेनेबल हेल्थ सिस्टम को जो है वो प्रमोट कर सकता है, ठीक है। इसी के साथ साथ जो है जो इंटरनेशनल मार्केट में जो है हमारी जो ड्रग्स के लिए जो, ठीक है, ड्रग्स के लिए जो हमारी जो एक्सेस है उसको भी और ज़्यादा, जो हमारी जो ड्रग्स की जो पहुंच है उसको भी और ज़्यादा बढ़ा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमें जो ड्रग्स की आवश्यकता होती है, एक वो जो पूरा जो हमें जो रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है अपने हेल्थ सिस्टम को और ज़्यादा बेटर बनाने के लिए, तो वो भी G20 के साथ जो है हम लोग पार्टनरशिप करके जो है उसको और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आ, क्या आ, कि बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसको कि जो जो कि जो कि वैश्विक मुद्दे हैं जिसको कि हमें जो है ग्लोबल platform के सामने ही रखना होगा। तो जैसे कि जैसे कि जैसे कि श्रीलंका की प्रॉब्लम है जहाँ पे कि इन्फ्लेशन रेट बहुत ज़्यादा हाई है, पाकिस्तान है जहाँ पे कि फ्लड्स की समस्या है, इसी के साथ साथ इकोनॉमिक लॉस हो गया है वहाँ के, उसको जो है उसकी भरपाई करने के लिए करीब सिक्सटीन बिलियन डॉलर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक ये एक ग्लोबल इशू है और सभी देशों को सामने आकर जो है इन देशों की मदद करनी चाहिए, तभी जो हमारा जो हमारे जो आसपास के जो हमारे नेबर्स हैं वो उनकी समस्या ख़त्म होगी, तभी जो है हम लोग आसपास में जो है एक आर्थिक स्थिरता और शांति को स्थापित कर सकते हैं। तो एक एक ग्लोबल इशू को रिजॉल्व करने के लिए G20 एक बहुत ही बड़ा platform है। इसी के बाद हम देखते हैं India जो है एक, एक India जो है गैर G20 देशों में के, के प्रतिनिधि के रूप में है।
जैसा कि हमने बात की साउथ एशिया में India केवल ऐसा जो है एक देश है जो कि साउथ India को रिप्रेजेंट करता है, सॉरी साउथ एशिया में India ऐसा एक लौता देश है जो कि G20 का मेंबर है। तो उसके पास एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जी जो नॉन G20 Nations जो हैं उनकी वॉइस जो है, उनकी समस्या को जो है ग्लोबल platform के सामने रखे और जो है ताकि जो है वहाँ के ताकि क्योंकि जो भी G20 का जो, जो भी डिसीजन होता है, ठीक है, वो सभी जो देश होते हैं, मेनली जो विकासशील देश हैं, उनके फ्यूचर पे, उनकी प्रॉस्पेरिटी पे उसका सीधा असर पड़ता है, ठीक है। तो India जो है अपनी बात को जो है वहाँ पर रख सकता है, इन सभी देशों की बात को रख सकता है। और India जैसा कि जो है एक जो है G20 ट्रॉयका का हिस्सा बन गया है। ट्रॉयका क्या होता है? पास्ट, ठीक है, सॉरी, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर जो प्रेसिडेंसी करते हैं, ठीक है, जो पास्ट, प्रेजेंट और जो फ्यूचर प्रेसिडेंसी जो G20 की करते हैं, उस उन तीनों देश को जो है ट्रॉयका कहा जाता है। तो India क्योंकि एक ट्रॉयका का हिस्सा है और ये जो ट्रॉयका जो होता है यही जितने भी जो मुद्दे G20 में उठाए जाते हैं वो यही वो जो ट्रॉयका होता है यही जो है वो डिसाइड करते हैं। तो India के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जितने भी जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं उनके मुद्दों को वहाँ पर उठाया जा सके, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, आर्थिक और वित्तीय स्थिरता जो है उसको लाने के लिए G20 का जो ग्लोबल मंच जो है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिससे कि पूरे देश में एक इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को हम लोग स्थापित कर सकते हैं। तो इसके बाद हम लोग पेपर नंबर थ्री का क्वेश्चन देखेंगे और क्वेश्चन है opening space industry for private sector will boost space economy in India, critically examine. निजी क्षेत्र के लिए अंतरिक्ष उद्योग खोलने से भारत में अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलेगा, आलोचनात्मक परीक्षण करें, ठीक है। तो अब हम इस क्वेश्चन को यहाँ पर पूरा डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि India को आखिर प्राइवेटाइजेशन और जो हो रहा है स्पेस सेक्टर का उसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है। तो अगर हम एक आंकड़े के अगर हम आंकड़ों की माने तो वैश्विक अंतरिक्ष उद्योग जो है वो कितना है, वो करीब 360 बिलियन डॉलर का है, जिसमें भारत की हिस्सेदारी कितनी है वो मात्र तीन प्रतिशत है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो स्पेस बेस्ड जो सर्विस है, ठीक है, स्पेस बेस्ड जो सर्विसेज हैं उसकी डिमांड जो है पिछले कुछ सालों में बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, करीब दस गुनी जो है वो बढ़ गई है। जैसे कि बहुत सारे, जैसे कि टेलीकम्युनिकेशन के लिए, नेविगेशन के लिए, अर्थ ऑब्जर्वेशन के लिए, वेदर फोरकास्टिंग के लिए, तो ये सब स्पेस बेस्ड सर्विसेज में आता है, ठीक है। तो इनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और यहाँ पर India को अब अगर जो है बढ़ती डिमांड के साथ अगर India को अगर India की space industry को जो है अगर कोप अप करना है तो उसको 10 गुना तक जो है बढ़ाने की ज़रूरत है। लेकिन India की जो space industry है उसके पास टेक्नोलॉजी, ठीक है, टेक्नोलॉजी और फंड दोनों की ही बहुत ही ज़्यादा कमी है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो प्राइवेट जो प्लेयर्स हैं उसको भी, उनके लिए भी जो है space industry को खोला जाए ताकि वहाँ पे और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया जा सके, वहाँ पे और ज़्यादा जो है टेक्नोलॉजी को कर लेकर के आया जा सके, ताकि जो बढ़ती डिमांड है उसको केटर किया जा सके। ठीक है, तो अगर हम सी आई आई की माने, ठीक है, सी आई आई की माने तो उसमें उसमें उसने बोला है कि जो इंडियन space industry है वो 2025 तक बढ़ के जो है 50 बिलियन डॉलर की हो जाएगी और इस सेक्टर में जो है जॉब क्रिएशन का बहुत ही ज़्यादा स्कोप है और इससे जो है वन लाख डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स जो हैं वो क्रिएट हो सकती हैं। और अगर और अगर जो है प्राइवेट प्लेयर्स के लिए अगर space industry, India की जो space industry है उसको खोल दिया जाए तो 2030 तक India का जो हिस्सेदारी जो है, जो अभी केवल तीन प्रतिशत है ग्लोबल space industry में, वो बढ़ के कितनी हो जाएगी, वो बढ़ के वो नाइन परसेंट तक हो सकती है। तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि प्राइवेट सेक्टर्स के लिए जो है space industry को खोल दिया जाए। और हाल ही में हमने देखा है कि गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे एफर्ट्स किए हैं ताकि जो है प्राइवेट प्लेयर्स को जो भी जो है इन्वाइट कर सकें space industry में। तो हम देखेंगे कि आखिर इसके क्या-क्या एडवांटेजेस हैं, क्या-क्या लाभ हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम लाभ की बात करें तो वो है कॉस्ट एफिशिएंट, ठीक है, प्रभावी लागत। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो India के पास एक बहुत ज़्यादा एडवांटेज है कि India की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है, ठीक है, India की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो कम है इन कंपैरिजन अगर हम कंपेयर करते हैं नासा की या फिर और जो वेस्टर्न कंट्रीज़ की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है, ठीक है, उससे जो India की ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। और अगर यहीं पर हम एफडीआई को अलाउ कर देते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर न्यूअर टेक्नोलॉजीज जो हैं वो और ज़्यादा आएंगी, ठीक है, बाहर से टेक्नोलॉजी आएंगी जो कि और ज़्यादा जो है कॉस्ट इफेक्टिव होंगी, एडवांस टेक्नोलॉजी जो है वो और ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव होगी। ठीक है, जैसे कि अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर स्पेस एक्स की बात करें जो कि एलन मस्क का है, ठीक है, तो उन्होंने भी जो है बहुत तरीके से जो है कॉस्ट कटिंग जो है की है, जिसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा इनोवेशन की है। जैसे कि उन्होंने जो है फ्यूल और इंजन में बहुत ज़्यादा जो है मॉडिफिकेशन किया है ताकि जो है वो लोग कॉस्ट को जो है वो कट कर सकें। इसी तरह, ठीक है, इसी तरह जो है जो लॉन्च व्हीकल्स होते हैं उसको जो है रीयूजेबल बनाया जाता है ताकि उसका बार बार जो है यूज़ किया जा सके। और जो सिंगल यूज़ लॉन्च व्हीकल होते हैं तो उससे कोशिश की जाती है कि उसके, उसको जो है ज़्यादा से ज़्यादा रिकवर किया जा सके और उसके पार्ट्स को जो है वापस से रीयूज़ किया जा सके। तो ये जो प्राइवेट कंपनीज होती हैं, जो स्टार्टअप्स होते हैं, वो जो है वो अपनी कॉस्ट कटिंग बहुत ज़्यादा करती हैं, जिससे कि इस सेक्टर को हम लोग और ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव बना सकते हैं।
इसके बाद हम लोग हम नेक्स्ट देखें तो ठीक है, तो अंतरिक्ष आधारित सेवाओं की जो है बढ़ती मांग बहुत ज़्यादा हो रही है, लेकिन इसरो जो है अभी केवल India में कौन है, केवल इसरो ही जो है एकमात्र नाम जो है इसरो का ही आता है अगर स्पेस की बात आती है, ठीक है। तो इसरो जो है वो जो बढ़ती डिमांड को केटर करने में जो है अब वो असक्षम है। जो अगर हम देखें तो जो इसरो का जो बजट है वो करीब टेन थाउजेंड करोड़ का है, ठीक है, लेकिन फिर भी जो बढ़ती डिमांड को वो केटर नहीं कर पा रहा है। तो इसलिए जो है प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट जो है स्पेस बेस्ड सर्विसेज में बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है अगर हम प्रेजेंट टाइम की बात करें तो। इसके बाद हम देखेंगे इम्प्रूव्ड टेक्नोलॉजी, बेहतर तकनीक को लाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, क्योंकि एफडीआई अगर अगर हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लेकर के आते हैं India में space industry में, तो बाहर से बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी भी, एडवांस टेक्नोलॉजी जो है उसको भी लेकर के आएंगे, बाहर की नॉलेज को भी हम लोग घर लेकर के आएंगे, देश में लाई जा सकती है, ठीक है, और अलग-अलग तरीके से इसका यूज़ किया जा सकता है। तो इनोवेशन, बहुत तरीके का इनोवेशन होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ठीक है, एआई को भी जो है यूज़ किया जा सकता है स्पेस एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ में, ठीक है। तो हम लोग जो टेक्नोलॉजी है उसको और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। इसके बाद है फ्रेश टैलेंट, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं प्रतिभा अधिग्रहण बहुत ही ज़्यादा होगा, ठीक है। अभी तक क्या है कि अभी तक जो है स्पेस का कहीं भी नाम आता है तो किसका नाम आता है, इसरो का, ठीक है, केवल एक ही एकमात्र जो है इसरो का नाम आता है। तो यहाँ पे लोग जो है, जो हमारा जो फ्रेश टैलेंट है उसको बहुत ज़्यादा मौका नहीं मिलता है वहाँ पर कार्य करने का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है, जो, जो लोग अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढ रहे हैं इस सेक्टर में काम करने के लिए, लेकिन केवल एक, एक इंस्टीट्यूशन जो है वो सबको जो है वो जॉब नहीं दे सकता है। तो अगर यहाँ पे प्राइवेट प्लेयर्स को लेकर के आएंगे तो इस सेक्टर में और ज़्यादा जो है जॉब को क्रिएट किया जा सकता है और ज़्यादा टैलेंट को space industry में लगाया जा सकता है। इसके बाद हम देखते हैं कॉम्पिटिटिवनेस, ठीक है, प्रतिस्पर्धा। ये हम अपनी जो पूरी जो space industry है उसको और ज़्यादा जो है कॉम्पिटिटिव बना सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें, ठीक है, तो यूरोपियन जो कंट्रीज़ होती हैं वो प्रेफर करती हैं कि वो इसरो के द्वारा ही जो है अपनी कोई भी सैटेलाइट जो है वो लॉन्च कराएं, क्योंकि यहाँ पर क्या है उनकी कॉस्ट जो है, लागत जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम आती है। तो यहाँ पर क्या है कि लो कॉस्ट, ठीक है, जैसे कि हमने ये देखा था कि कॉस्ट एफिशिएंट होगा, ठीक है, यहाँ पे एडवांस टेक्नोलॉजी होगी, इनोवेशन है, टैलेंट बहुत ज़्यादा है, नॉलेज शेयरिंग है, तो ये सब जो है, ये सब फैक्टर्स हमारी जो इंडस्ट्री है उसको और ज़्यादा जो है प्रतिस्पर्धिक बनाएगी और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव बनाएगी। और इसरो की भी कोशिश यही है कि private sector की मदद से सैटेलाइट और जो रॉकेट्स हैं उसका निर्माण किया जा सके और इन रॉकेट्स जो हैं उनको, उनके ज़रिए जो है विभिन्न देशों के उपग्रहों को को बेहद प्रतिस्पर्धी कीमतों पर जो है वो लॉन्च किया जा सके। इससे क्या होगा, इससे हमारे देश में जो है रिवेन्यू भी बहुत ज़्यादा जो है वो जनरेट होगा। इसके बाद हम देखते हैं बेटर कनेक्टिविटी, ठीक है, बेहतर कनेक्टिविटी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। कम, जो कम्युनि-, बेट कम्युनिकेशन को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए भी जो है ज़रूरी है, क्योंकि अभी, क्योंकि अगर सैटेलाइट्स होंगी तो क्या होगा, डायरेक्ट वहाँ से ट्रांसमिशन जो है वो किया जा सकता है। उससे जो मोबाइल टावर्स जो है उसकी जो आवश्यकता होती है वो अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जिससे क्या होगा, जिससे जो रिमोट एरियाज़ हैं, जो भी बहुत ही ज़्यादा जो हिली एरियाज़ हैं जहाँ पे मोबाइल टावर्स नहीं लगाए जा सकते हैं, जहाँ पर कि अभी कनेक्टिविटी नहीं है, तो वहाँ पर भी जो है बेहतर कनेक्टिविटी जो है वो प्रदान की जा सकती है, बेहतर कम्युनिकेशन जो है वो स्थापित किया जा सकता है। इसके बाद हम देखते हैं महत्वपूर्ण जानकारी जो है प्रदान करता है। जो भी अगर जो भी प्राइवेट अगर कंपनीज जो होती हैं वो कोई भी जो है सैटेलाइट को लॉन्च करती हैं तो उससे वो लोग भी जाहिर सी बात है बहुत सारा जो है डेटा कलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैपिंग के लिए वो यूज़ हो सकता है, वेदर फोरकास्टिंग के लिए यूज़ हो सकता है, कहाँ कहाँ पे कितना पानी है, एनर्जी मैपिंग कर सकते हैं, ठीक है, कौन सी कहाँ पे कोयला है, कहाँ पे कोयला उपलब्ध है, कहाँ पे मिनरल्स उपलब्ध है, ये सब सैटेलाइट के ज़रिए जो है ये डेटा जो है वो निकाला जा सकता है। एग्रीकल्चर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अगर कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम को जो है स्थापित करने के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो महत्वपूर्ण है ये सैटेलाइट्स, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा बहुत तरह तरह के जो वाइटल इन्फॉर्मेशन जो है वो, वो भी हमें प्रदान करेंगे, ठीक है। तो जिससे हमारी जो अगर नेचुरल डिज़ास्टर्स हैं तो उससे निपटने में हमें मदद मिलेगी, मिनरल्स कहाँ पे एक्सप्लोर करना है उसमें भी हमें बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो हमें बहुत ज़्यादा जो है वाइटल इन्फॉर्मेशन भी ये जो है प्रोवाइड कराएंगे सैटेलाइट्स। इसके बाद हम देखते हैं कि अदर सेक्टर्स, ठीक है, जो अदर क्षेत्र है, अन्य क्षेत्र की जो इंडस्ट्री है उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। कई अदर सेक्टर्स हैं जो कि, जो कि जुड़े होते हैं इनसे, ठीक है। कई अदर सेक्टर्स जो हैं जुड़े होते हैं, जैसे कि एरो, एरोस्पेस इंडस्ट्री है, आईटी हार्डवेयर इंडस्ट्री है, टेलीकॉम सेक्टर है, ठीक है। तो जब भी सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है या फिर रॉकेट बनाया जाता है, सैटेलाइट निर्माण किया जाता है, तो इन सभी इंडस्ट्रीज़ जो हैं ये जुड़ी होती हैं आपस में। तो अगर हम space industry में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं और इसको बूस्ट करते हैं तो जाहिर सी बात है इसका स्पिल ओवर इफेक्ट जो है वो अदर इंडस्ट्रीज़ पे भी होगा, तो जिससे कि जो और अदर इंडस्ट्रीज़ जो हैं उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा ये बेनिफिशियल होने वाला है। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो चैलेंजेस भी हैं, ठीक है।
तो बहुत सारे चैलेंजेस, चुनौतियाँ भी जुड़ी हुई हैं। तो अगर हम चैलेंजेस की बात करें तो सबसे पहले क्या है, कैपिटल इंडस्ट्री है, पूंजी प्रधान उद्योग है। तो यहाँ पर जो है इसमें जो है बहुत सारा इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है। तो बहुत जो रिच बिजनेसमैन है या फिर जो रिच इंडस्ट्रीज़ हैं, केवल वही जो है स्पेस सेक्टर में जो है वो अपना निवेश करेंगी, उस स्पेस सेक्टर में जो है एंट्री करेंगी। तो यहाँ पर क्या होगा कि अगर कुछ ही इंडस्ट्री अगर यहाँ पर प्राइवेट प्लेयर्स अगर आते हैं तो उससे क्या होता है, उससे मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसीज जो हैं वो बढ़ जाती हैं। केवल कुछ ही जो बिजनेस है, बिजनेस एंटरप्राइजेस हैं, उन्हीं का जो है वो एक कार्टल बन जाएगा और केवल जो है स्पेस इंडस्ट्री में उनकी ही जो है मोनोपोली रहेगी। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पे ये बहुत ही बड़ा जो है इसमें एक चैलेंज बना हुआ है। इसके बाद है डेटा का दुरुपयोग हो सकता है, ठीक है। सैटेलाइट के थ्रू जो है बहुत ज़्यादा जो है रॉ डेटा जो है इकट्ठा किया जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है, जिसका कि बाद में चल के जो है मिसयूज़ भी हो सकता है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा लोगों की जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है उसका भी मिसयूज़ हो सकता है, जो मिनरल इन्फॉर्मेशन होती है उसका भी जो है मिसयूज़ किया जा सकता है। इसके बाद हम देखते हैं कि लॉस ऑफ रेवेन्यू, ठीक है। अभी तक क्या होता है, जितनी भी जो स्पेस एक्टिविटीज़ अगर कोई भी इसरो कंडक्ट करता है तो इसरो उसके लिए जो है क्या करता है, उसके लिए रिवेन्यू लेता है, ठीक है, उससे पैसे लेता है। लेकिन अब जो है अगर इसरो जो है अगर वो कार्य जो है अगर कोई प्राइवेट प्लेयर करेगा, ठीक है, तो रिवेन्यू किसके पास जाएगा, उस प्राइवेट प्लेयर के पास जाएगा। तो इसरो का जो जो इसरो के पास जो पैसा आना है वो नहीं होगा, जिससे कि जो गवर्नमेंट का जो रिवेन्यू है उसमें कहीं ना कहीं हमें हानि देखने को मिल सकती है। इसके बाद एक कठिन प्रक्रिया है, ठीक है। इसमें बहुत सारे जो है मल्टीपल अप्रूवल्स चाहिए होंगे, जिसमें कि बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है। तो प्राइवेट सेक्टर्स जो होते हैं वो कहीं ना कहीं जो है डिलेज होगा, तो प्राइवेट फैक्टर जो प्राइवेट सेक्टर जो है वो कहीं ना कहीं डिस्करेज होंगे इस सेक्टर में इन्वेस्ट करने के लिए। इसके बाद हम देखते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, हितों का टकराव, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर प्राइवेट प्लेयर्स आते हैं वो प्रॉफिट ओरिएंटेड होते हैं, वो प्रॉफिट पे काम करते हैं, तो उनके पास एक दुविधा रहेगी कि प्रॉफिट के लिए काम करें या फिर नेशनल इंटरेस्ट के लिए वो काम करें। और जैसा कि हम देखते हैं कि जो इसरो जो है वो दोनों ही रेगुलेटर भी होगा और ऑपरेटर भी है साथ साथ, ठीक है। स्पेस इंडस्ट्री में वो ऑपरेटर भी है और जो प्राइवेट प्लेयर्स जो है उनको रेगुलेट करने का काम भी करेगा। तो इसरो का खुद का भी जो है एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इसमें हो सकता है, ठीक है। इसके बाद एक पॉइंट जो है यहाँ पर लिखा नहीं है, वो छूट गया, I am so sorry for that, please आप उसको नोट कर लीजिएगा कि जितने भी जो प्राइवेट प्लेयर्स होते हैं वो वो जो है प्रॉफिट पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, ठीक है। वो अपना काम जो है वो प्रॉफिट के लिए करते हैं। लेकिन हम इस हमने पीछे आ, मतलब कि हम अगर देखते हैं तो जो इसरो है, इसरो हमेशा जो है देश के लिए काम करता है, वो देश के सेल्फ रिलायंस पे काम करता है, ठीक है। कि देश को कि देश की जो आ, देश की जो महत्व है उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, देश को और ज़्यादा कैसे जो है वो हम लोग शक्तिशाली बना सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए जो है वो लैंड यूज़ को ट्रैक करता है, रिसोर्सेज कहाँ पर हैं उसको मैप करता है, लेकिन जो प्राइवेट प्लेयर्स होते हैं वो प्रॉफिट के लिए काम करते हैं, ठीक है। तो जिससे कि कहीं ना कहीं जो हमारा जो इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट है, आर्थिक विकास जो है वो कहीं ना कहीं हम उस उसमें हिंड्रेंसेस आ सकते हैं, ठीक है। तो जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं जो जिनका काम की जो कि अभी एजुकेशन क्षेत्र में है, हेल्थ केयर में है, इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में है, तो कहीं ना कहीं उनका जो है वो जो पूंजी जो है वो स्पेस सेक्टर में लगाएंगे तो जो हमारे जो सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो कहीं ना कहीं नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसी है, तो और कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जो आ, कि जो जो रेगुलेटरी बॉडीज़ जो होती हैं वो प्राइवेट वो प्राइवेट इन्वेस्टर्स को जो है बहुत ही ज़्यादा महत्व देती हैं, या फिर प्राइवेट इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो कोई भी आ, कोई भी अपने फेवर में कोई भी काम कराने के लिए जो है करप्शन को जो भी है बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलता है, तो करप्शन भी इसमें एक प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो अगर जो है ऐसा होता है कि मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसी होती है, अगर प्राइवेट प्लेयर्स को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है आगे चल के, तो उससे क्या होगा, उससे हमारा जो देश का जो सोशो इकोनॉमिक जो विकास है उसमें वो कहीं ना कहीं नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा, और जो हमारी जो पब्लिक बॉडी है, ठीक है, जो पब्लिक एंटरप्राइज है, और धीरे धीरे उसका महत्व जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो कंक्लूजन में हम ये कह सकते हैं कि जो एफडीआई जो है वो एक आ, India के लिए जो है या फिर जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जो है वो India की space industry के लिए एक बून की तरह साबित हो सकता है, एक जो है बहुत ही बड़ा वरदान हो सकता है, और हमारी जो है हमें हम जो ग्लोबल space economy में जो है हमारी पोजीशन को और ज़्यादा बेहतर बना सकता है। इसके लिए जो है एक इंडिपेंडेंट बॉडी होने की होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि दोनों पब्लिक बॉडी और प्राइवेट एंटरप्राइजेस दोनों को ही जो है रेगुलेट करे। और इसी के साथ साथ हमें जो है एक लेजिस्लेटिव, एक रोबस्ट लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क लेकर के आना होगा, जिससे कि space industry को को जो है सस्टेनेबल और जो है इंक्लूसिव बनाया जा सके, ठीक है। सो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि है पेपर नंबर फोर से, और क्वेश्चन है define integrity, why is it important in civil services, also suggest measures to improve integrity in civil servants. अखंडता को परिभाषित करें, सिविल सेवाओं में यह क्यों महत्वपूर्ण है, साथ ही सिविल सेवकों में सत्यनिष्ठा में सुधार के उपाय सुझाएं, ठीक है। तो अब हम इस क्वेश्चन को यहाँ पर पूरा डिस्कस कर लेंगे।
तो सबसे पहले हम समझेंगे कि integrity जो है वो होती क्या है, ठीक है। Integrity जो शब्द है ये एक लैटिन वर्ड से लिया गया है जो कि है इंटीग्रेस, ठीक है।
इंटीग्रेस का मतलब होता है कि पूर्ण, संपूर्ण या फिर कंप्लीट, ठीक है। तो ये क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है कि हम अपनी वैल्यूज़ और प्रिंसिपल्स, मूल्य और सिद्धांत के साथ किस तरीके से हम जुड़े होते हैं, ठीक है, वही हमें जो है पूरा करता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो integrity या फिर जो सत्यनिष्ठा या अखंडता क्या होती है कि हमारे जो बिलीफ है, हमारे जो विश्वास है, हम जो डिसीजन लेते हैं, हमारे जो एक्शंस हैं, ठीक है, हम जो हमारे हम जो कार्य करते हैं, हम जो सोचते हैं, उसमें कितनी कंसिस्टेंसी है, हम अपने मूल्यों और सिद्धांतों का कितना पालन करते हैं, उसी को integrity या फिर अखंडता कहा जाता है, ठीक है। तो हम जो सही मानते हैं, क्या हम उसके लिए खड़े होते हैं, ये integrity है, ठीक है। अपने उच्चतम मूल्यों के अनुसार जीना ही जो है सत्यनिष्ठा है कि हमारे प्रिंसिपल्स क्या कहते हैं, हमारे मूल्य क्या कहते हैं, हमारे विचार क्या कहते हैं। अब जब हम उसी के अकॉर्डिंग कोई भी बिहेव करते हैं, जिस बिहेव करते हैं या फिर हम उसी प्रकार से एक्शन लेते हैं, तो ही हम कह सकते हैं कि हम अपना कार्य जो है पूरी सत्यनिष्ठा से कर रहे हैं। तो इसका मतलब होता है कि पूरी तरीके से सच्चा, पूरी जो कोई भी काम जो है वो पूरी सच्चाई से करना, पूरी ईमानदारी से करने को ही integrity कहते हैं, ठीक है। तो हम किस तरीके से एक बंद कमरे में बिहेव कर रहे हैं, जब हमें कोई भी नहीं देख रहा है, क्या तब भी हम अपने जो हम सोच रहे हैं, हम अपने विचारों पे, हम अपने सिद्धांतों का पालन कर रहे हैं कि नहीं। अगर हम पालन करते हैं तो उसको कहा जाता है कि वो बहुत ही जो है आ, वो integrity जो है उसमें बहुत ज़्यादा है, ठीक है। वो व्यक्ति जो है वो सत्यनिष्ठा सत्यनिष्ठित है, ठीक है। तो इसके बाद हम देखेंगे कि आखिर जो है ये इम्पोर्टेंट क्यों है civil services में, ठीक है। सबसे पहले क्या है, सबसे पहले है करप्शन से लड़ने के लिए integrity जो है वो होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है सिविल सर्विस में, क्योंकि ठीक है भ्रष्टाचार जो है वो हमारे जो हमारी जो आर्थिक प्रोग्रेस जो है, आर्थिक विकास जो है उसमें बहुत बड़ा बाधा है। तो अगर कोई भी सिविल सर्वेंट्स जो है वो अगर अपना काम पूरी सच्चाई से, पूरी ईमानदारी से, पूरी सत्यनिष्ठा से करता है तो हमें करप्शन से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। इसके बाद हम देखेंगे अकाउंटेबिलिटी या फिर जवाबदेही, ठीक है। जब जब कोई भी व्यक्ति समझता है अपने कार्य के प्रति उसकी जवाबदेही होती है, ठीक है, तो वो अपनी कार्य जो है वो पूरी ईमानदारी से, पूरी लगन के साथ करता है। तो किसी भी कार्य के लिए जवाबदेही होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, उस कार्य में पारदर्शिता होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो जो भी integrity वाला इंसान है, जो भी पूरा जो अखंडता है, जिसमें बहुत ही ज़्यादा सत्यनिष्ठा है, तो वो क्या करेगा, वो अपना सभी कार्य जो है ट्रांसपेरेंट मैनर में करेगा। जो भी कार्य होगा उसमें जो है पूरी तरीके से पारदर्शिता रखेगा और अपने एक्शंस के लिए जो है अपनी जिम्मेदारी लेगा और तभी वो कार्य जो है वो बहुत अच्छे से कर सकेगा। पब्लिक वेलफेयर, सर्वजन कल्याण के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि किसी भी इस किसी भी पर्टिकुलर कम्युनिटी या फिर किसी भी एक खास व्यक्ति या फिर खास कम्युनिटी के लिए कार्य नहीं करना, पब्लिक वेलफेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए कार्य करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये जो है सबको एक समान, एक दृष्टि से देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तभी जो है वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के कल्याण के लिए कार्य कर सकेंगे, सोसाइटी के लिए कार्य कर सकते हैं। कार्य कुशलता के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, एफिशिएंसी के लिए बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। जो व्यक्ति अपने मिशन को जो है मिशन के प्रति जो है पूरी सच्चाई से कार्य करेगा, ठीक है, तो वो कार्य जो है वो बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंटली करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है तो उसमें जो है एफिशिएंसी बहुत ही ज़्यादा चाहिए, उसमें लोगों की जो है लगन होनी चाहिए। इसके बाद हम देखेंगे responsible use of public resources, ठीक है, सार्वजनिक संसाधनों का जिम्मेदारी पूर्ण उपयोग, क्योंकि जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं वही जो है रिसोर्सेज को एलोकेट करते हैं, तो उनके पास जो है वो पब्लिक रिसोर्सेज जो हैं उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो किस तरीके से एलोकेट करें, जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है उसका बेनिफिट पहुंचाने की जिम्मेदारी किसकी होती है, वो सिविल सर्वेंट्स की होती है, ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों का विकास किया जा सके। क्योंकि जो टैक्स मनी जो होती है वो उनके पास होती है और वो उस, वो जो टैक्स मनी लोगों का पैसा लोगों तक वापस कैसे पहुंचाना है, ठीक है, तो उसके लिए जो है जो वो रिसोर्सेज है उसका एफिशिएंटली यूज़ करने के लिए भी जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनको जो है उनमें integrity जो है वो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। प्रिवेंट्स मिसयूज़ ऑफ पावर, शक्ति का दुरुपयोग को रोकता है, ठीक है। यहाँ पर जो है जो जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं उनको बहुत सारी शक्तियाँ दी जाती हैं, तो अपनी शक्ति का दुरुपयोग ना करें, इसके लिए भी जो सिविल सर्वेंट्स जो होते हैं उनमें सत्यनिष्ठा होनी जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल, ठीक है, अगर कोई भी अप्रूवल देना है तो वो जो है वहाँ पे देखें कि, कि जो सारे अगर पेपर्स हैं तो वो अप्रूवल देते हैं, ये नहीं कि मतलब ब्राइब्स नहीं लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अपने पावर का जो है दुरुपयोग करने के लिए भी उनको रोकता है। इसके बाद बेहतर निर्णय लेने में भी मदद करता है, ठीक है, कि जो है लो ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक के इंटरेस्ट के लिए जो है कार्य करना चाहिए, उनको ध्यान में रख के जो है कोई भी डिसीजन लेने में मदद करता है। सेल्फ इंटरेस्ट के लिए नहीं कि हमारा किसमें इंटरेस्ट है उसके लिए जो है वहाँ पे कार्य नहीं करना चाहिए, लोगों के इंटरेस्ट को जो है सबसे ऊपर रखना चाहिए, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि क्या-क्या उपाय हैं, ऐसे कौन-कौन से मेजर्स हैं जिससे कि हम लोग जो है सिविल सर्वेंट्स में integrity को और ज़्यादा फॉस्टर कर सकते हैं। सबसे पहले क्या है, कोडिफिकेशन ऑफ एथिक्स, नैतिकता का संहिताकरण, ठीक है।
तो ये एक मिनिमम स्टैंडर्ड है जिसको कि सिविल सर्वेंट्स को जो है फॉलो करना चाहिए ताकि वो एक, उनको एक गाइडलाइन मिले, एक डायरेक्शन मिले कि उनको जो है किस प्रकार से कार्य करना है, ठीक है। तो ये ये एक मिनिमम स्टैंडर्ड है, मिनिमम जो है यहाँ पे एक एक हम कह सकते हैं कि एक कोड है जिसको कि पालन करके सिविल सर्वेंट्स को कार्य करना चाहिए। एक मजबूत निगरानी व्यवस्था होनी चाहिए जिससे कि जो सिविल सर्वेंट्स है उनको करप्शन से जो है वो रोका जा सके, उनको उनकी पावर के मिसयूज़ करने से जो है वो रोका जा सके। तो इसके लिए जैसे कि बहुत सारे जो है स्ट्रॉन्ग विजिलेंस सिस्टम के अगर हम एग्जांपल को देखें तो विसल ब्लोअर्स है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, तो ये सब इस क्षेत्र में कार्य करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं मूल्योन्मुख प्रशिक्षण, ठीक है, उनको एक वैल्यू ओरिएंटेड ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, ठीक है, उनकी एथिकल बिहेवियर किस प्रकार से होना चाहिए। अगर हम बचपन से ही जो है जो प्राइमरी जो एजुकेशन है उसमें जो है सेल्फलेसनेस, ऑनेस्टी, ऑब्जेक्टिविटी, इम्पार्शियलिटी, अगर ऐसे लोगों को पाठ पढ़ाएँ या फिर ऐसे लोगों को ट्रेनिंग दे, एजुकेशन दे, तो जाहिर सी बात है उनमें हम लोग integrity को और ज़्यादा फॉस्टर कर सकते हैं, ठीक है। लीगल मेजर्स को भी अपनाकर हम लोग जो है जो सिविल सर्वेंट्स है उनको जो है गलत कार्य करने से जो है वो रोक सकते हैं, ठीक है। तो उनको जो है जो रॉन्गफुल एक्ट्स है या फिर मिसडीड है उनको करने से जो है रोका जा सकता है, जो उनको और उनको ये बोला जा सकता है कि जो है रूल के मुताबिक ही जो है उनको कार्य करना है, ठीक है। अगर हम जो सिविल सर्वेंट्स है उनकी जवाबदेही तय कर दें तो भी कहीं ना कहीं जो है उन वो अपना जो पावर का मिसयूज़ या फिर कभी जो है अपने अपनी पोजीशन का जो मिसयूज़ करते हैं उससे उनको जो है वो रोका जा सकता है। तो यहाँ पर बहुत सारे जो है इंस्टीट्यूशनल सॉरी इसमें हिंदी का ट्रांसलेशन है, I am so sorry for that, ठीक है। बहुत सारे इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क भी जो हैं जो कि integrity को फॉस्टर करते हैं, जैसे कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, स्टेट विजिलेंस कमीशन है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, लोकपाल लोक आयुक्त है, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 है, जो कि सिविल सर्वेंट्स को जो है मिसडीड करने में या फिर अपनी जो है करप्शन के लिए जो है जो भ्रष्टाचार है उनसे रोकता है, ठीक है। So that is all for now, thank you so very much.